हेलो, नमस्कार, जय हिंद। जीतने वालों को मेरा सलाम और जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। हिंदी साहित्य इतिहास के अंदर जो प्रमुख दलित आलोचक और जो उनकी आलोचनाएं हैं उन ग्रंथों को हम देखेंगे। तो आगामी जो नेट की परीक्षा है, EMRS के अंदर भी, कॉलेज लेक्चर के, मतलब हिंदी से रिलेटेड जो भी परीक्षा होनी है, पीजीटी लेवल की या टीजीटी लेवल, टीजीटी लेवल की भी, उसके अंदर आपको साहित्य इतिहास के दृष्टिकोण से ये सवाल है जो अक्सर पूछे जाते हैं कि हिंदी साहित्य के प्रमुख दलित आलोचक और उनकी आलोचना जो ग्रंथ है वो। सबसे पहले मैं बात करूं तो जयप्रकाश कर्दम का नाम आता है। जयप्रकाश कर्दम इस पर, इस तरफ तो क्या है, आलोचक हैं, इस तरफ तो आप लिख लीजिए आलोचक, और दूसरी तरफ क्या है, इनके जो आलोचनाएं हैं वो आलोचना, ठीक है। तो जयप्रकाश कर्दम इनकी है जाति एक विमर्श, ये कृति है जयप्रकाश कर्दम की जाति एक विमर्श। दयानंद बटोही साहित्य और सामाजिक क्रांति, दयानंद बटोही की है साहित्य और सामाजिक क्रांति। ओम प्रकाश वाल्मीकि का नाम आता है। दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, ये है जो कई बार पूछी गई है कि दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र आलोचना क्या आलोचक कौन है, क्रिएटर कौन है, तो ओम प्रकाश वाल्मीकि, दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र। दिनेश राम, दलित मुक्ति का प्रश्न और दलित साहित्य। दिनेश राम की कौन सी है आलोचना? दलित मुक्ति का प्रश्न और दलित साहित्य। देवेंद्र चौबे कई बार आई है। आधुनिक साहित्य में दलित <coughs> विमर्श, आधुनिक साहित्य में दलित विमर्श कौन? देवेंद्र चौबे। सोहनलाल सुमनाक्षर, विश्व धरातल पर दलित साहित्य, इसको भी ध्यान में रखिएगा। सोहनलाल सुमनाक्षर, विश्व धरातल पर दलित साहित्य। आगे मैं बात करूं तो कंवल भारती का नाम आता है, कई बार पूछी जाती है इनकी आलोचना कृति। दलित विमर्श की भूमिका, एक तो ये दलित विमर्श की भूमिका, दूसरी दलित और तीसरी धम्म विजय। धम्म विजय, दलित और दलित विमर्श की भूमिका, ये आलोचनाएं हैं कंवल भारती की। किसकी है? कंवल भारती की दलित विमर्श की भूमिका, दलित और धम्म विजय। माता प्रसाद नाम आता है, इनकी भी कई बार पूछी जाती है। हिंदी काव्य में दलित काव्य धारा, पहली ये कि हिंदी काव्य में दलित काव्य धारा और अंतहीन बेड़ियां, अंतहीन बेड़ियां को कई बार पूछा गया है। क्या है? माता प्रसाद की, आलोचक माता प्रसाद, आलोचना अंतहीन बेड़ियां और हिंदी काव्य में दलित काव्य धारा।
चलिए आगे और देखते हैं। धर्मवीर भारती की कई बार पूछ ली जाती है क्या? आलोचना कृति। तो धर्मवीर भारती देखिए, प्रेमचंद की नीली आंखें बहुत बार पूछी गई है, प्रेमचंद की नीली आंखें, कबीर और रामानंद किंवदंतियां, इनसे जुड़ी हुई किंवदंतियां, कबीर बाज भी कपोत भी पपियाहा भी, ये भी बहुत बार पूछी गई है। कबीर बाज भी कपोत भी पपियाहा भी, धर्मवीर भारती। कबीर के आलोचक, कबीर के कुछ और आलोचक, धर्मवीर भारती। कबीर के आलोचक, कबीर के कुछ और आलोचक। प्रेमचंद सामंत का मुंशी, प्रेमचंद सामंत का मुंशी कौन है? धर्मवीर भारती जी, धर्मवीर भारती जी, धर्मवीर भारती जी को याद कर लेना इनकी सारी। कबीर सूत ने कपास, तो प्रेमचंद की नीली आंखें, कबीर और रामानंद की किंवदंतियां, कबीर बाज भी कपोत भी पपियाहा भी, कबीर के आलोचक, कबीर के कुछ और आलोचक, प्रेमचंद सामंत का मुंशी और कबीर सूत ने कपास, ये सब किसकी है? धर्मवीर भारती की। वहीं आगे आता है रजत रानी मीनू, एक नाम और देखने को मिलता है रजत रानी मीनू। तो नौवें दशक की हिंदी दलित कविता, ध्यान में रखना इसको भी, नौवें दशक की हिंदी दलित कविता किसकी है ये आलोचना? रजत रानी मीनू। इसके आलोचक कौन है? रजत रानी मीनू। तो ये थी हिंदी साहित्य के प्रमुख जो दलित आलोचक और उनकी जो आलोचक आलोचना कृतियाँ इंपॉर्टेंट जो परीक्षा में अक्सर पूछी जाती है। अगर अच्छा लगा ये वीडियो तो लाइक कर दो, सभी दोस्तों को शेयर कर दो। पहली बार देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर ऑल पर क्लिक कर लो ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। अपना एप्लीकेशन भी है Navsrijan Classes नाम से, प्ले स्टोर पर जाओ और वहाँ पर सर्च करो Navsrijan Classes, तो लोगो मिल जाएगा ब्लैक कलर में, बीच में Navsrijan Classes येलो में लिखा हुआ। तो ये इंस्टॉल कीजिए। यहाँ पर मैं फ्री टेस्ट भी डालता रहता हूँ और टेस्ट सीरीज भी चल रही है नेट वगैरह की, 1st grade और 2nd grade की जल्दी लॉन्च होगी और 1st grade Hindi का सुपर हंड्रेड बैच भी चल रहा है, तो जुड़कर अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। वो आप ऐप पर जाकर देखिए। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।